नमस्कार दोस्तों आज है पुर्णी मा और आज हम बात करने जा रहें जिस टॉपिक पे वो है वाल पैंटिंग के बारे में अब वो चाहें इंटीरियर हो या एकस्टीरियर हो अब उसमें आते हैं में चीजे माटेडियल्स और अगर आप चाहते हैं कि प्रॉपर प्रोसेज चाहें पैंटिंग के लिए कि नहीं इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको कुछ क्रैक सिक रहे हैं या पिर अगर उसमें डर्ट है या फिर अफिर प्रत निकल रहे है या फिर अगर प्लास्टर है तो सबसे पहले आपको मार्केट से हाड़वय की शॉप से सेंट पेपर ल चाहिए आप रोयल पैंट लें या इशन पैंट की कोई भी लें या किते भी ब्रांडेट पैंट लें वो प्रॉपर वर्क तभी करेगा जब उसका बेस अच्छा होगा उसके लिए जरूरी है कि आप जिस सर्फेस पर पैंट करें हैं वो स्मूथ हो उस पर कोई डर्ट ग्री इसे ओई कुछ भी नहों उसके लिए सेंट पेपर का इस्तेमाल किया जाता है इसे सेंट पेपर 1-8-0 कहते हैं तो इसे कहते हैं सबसे पहला स्टेप है कि आप स्वाल सर्फेस को प्रिपैर करें पैंट के लिए सेंट की पेपर की हल्प से अपको प्रॉपर घिसाल करना प्रोसेस में लग जाएगा और फिर बात आती है इन क्रेक्स को बनने की तो इसके लिए हम वाल पुट्टी को पानी में मिक्स करके उसका एक गाड़ा पेस्ट बना के उसको स्क्रेपर की सहायता से एपलाई करेंगे ये स्क्रेपर या फिर ये मेटल की ऐसी प्लेट आती है ज को इसको यहां पर वाल पुट्टी को रखे इसको फिल करना होगा या तो आप इसकी कौन भी बना सकते हैं उसके थुरू भी अगर ज्यादा गेफों उसको उस तरह से फिल कर सकते हैं जब ये सरफेस पूरी स्मूथ हो जाएगी उसके बाद ही डिपैंड करेगा थि आपका काम कितना अच्छा हो रहा है क्योंकि अगर आप पहली स्टेप को फॉर अवाइट करेंगे तो इतनी स्मूथ फिनिश आपको नहीं मिल पाएगी आप चाहे कितना महिंगा या रॉयल ब्रांड यूस कर ले इसलिए सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आप जो वॉल है उसको अच जब वो ड्राय हो जाए तो आपको बापिस से कुरबार से उसकी वॉल की गिसाही करनी पड़ेगी ताकि जो भी दरार है उसमें अगर कोई वॉल पुटी उपर निकली हुई है तो वो पूरी स्मूथ हो जाए सर्फिस आपकी पूरी इवन हो जाए उसके बाद हम का प्ले सकते हैं हमने पेशिंट पैंट यूस किया है प्राइमर को आपको अपलाई करने के बाद चैसे आग घंटे के लिए ड्राय होने देना पड़ेगा उसके बाद हम एपलाई करते हैं जो वो होता है बेस कलर के साथ हम कोई कलर मिक्स करते हैं यह जो ट्रैक्टर इमल् यह वेरी करेगी प्लेस तो प्लेस या आप कहां पर किस सिटी में आप किस स्टेट में है या आप ऑनलाई पर्चस कर रहे हैं तो इस आपसे भी प्राइज इसकी वेरी हो सकती हैं इसके अलावा यह 10 लीटर की बॉटल में भी आता है और इसकी कॉस्ट है करीबन 1350 रुपए तो अब इसमें यह एक्चुल में होता है white color, ठीक है? यह basically a base color होता है, यह हमने इसमें color मिलाया हुआ है, light pink shade मिलाया हुआ है, अभी color कैसे बनाते हैं, इसकी आपको इस्तेमाल करना होगा, यह stainer, यह stainer bottles में भी आता है, या फिर आपको वो polythin में बना की भी दे सकते हैं, hardware shop अब यह इस टेनर जो है 50 ml का है इसकी कॉस्ट है 37 रुपीस इस पे इसका नाम लिखा रहता है और कोड भी रहते हैं जिससे आप इसका शैट का पता लगा सकते हैं शैट बुक के द्वारा जैसे हम एक्जामपल के लिए बात करते हैं और कोई रूम है दस पैबीस फुट का य में 5-7 लीटर परियापत है लेकिन अगर हम उसको ज्यादा कर रहे हैं तो हो सकता है 7-8 लीटर आपको इसमें लग जाए तो उसके लिए अगर आप कलर कुछ से बना रहे हैं तो आपको इन दो चीजों की आफशकता पड़ेगी जो है ट्रेक्टर इमल्शन स्मूद वाल फ इसमें आपको कोई स्टेनर कोई कलर यूज नहीं करना है इसको आप एज़िटी इसमाल कर सकते हैं आफटर एपलाइं प्राइमर प्राइमर अगर आप प्राइमर इसमाल नहीं करना चाहते हैं अगर आपको लगता है कि आपके बजट में नहीं है या फिर आपको लगता है कि वॉल आपकी अच्छी है वॉल पुट्टी से और की साइस अच्छी होगी है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं प्राइमर को अब हम बात कर यह एक और एक शेर्ड है यह परपल यह भी बना बनाया कलर है अब इसके बाद बात आती है पूरे घर को पैंट करते हैं तो इसके बाद आते हैं विंडोस को कि विंडोस को हम कैसे पैंट करें उसके रिए आता है शेन पैंट का अपको लाइट प्रीमियम इनिमल यह दो तरी पैक जिसकी क्वण्टीची है तुसीष्टिभी रूपीस तो आप अपने प्लेसज कीक कॉडिंग्ली। विंड़ू की साइज के कॉडिंग्ली कालर्स को कम या जयादा इस्तिम्णाल कर सकते हैं अगर आपको proper idea नहीं है कि किते बाई किते area में हो किते बाई किते windows के area में आपको किता material लगे गा तो आप shop की पर owner से एक idea ले सकते हैं अगर आप ने किनीको professionals को हाईर किया है तो वो तो आपको आपकी area के coding सब चीजे बता देंगे लेकिन अगर आप खुछ से paint करना चाहा रहे हैं तो मैंने आपको एक basic idea दे दिया है कि 20 by 20 foot के room के लिए कारीबन 7 से 8 लीटर का paint चाहिए होता है अब 7 से 8 लीटर का paint चाहिए होता है इसका मतलब क्या हुआ एक तो हो गया primer प्राइमर और एक होता है color अब color जो है यह color में हमें water को भी add करना पड़ता है water का ratio 1 इस टू 3 का होता है इसका मतलब ही हुआ कि यह देखिए यह एक चीज है यह white color में हमने color mix करके यह prepare कर लिया है shade और उसको हमने transfer कर दिया है एक बड़े bucket में जैसे यह 4 लीटर का था यह bucket खाली था तो उसमें हमने add किया था यह 4 लीटर का 2-2 लीटर करके add किया था अब जैसे मैं आपको example के लिए बताती हूं सबसे पहले आप 1 लीटर का यह ले tractor emulsion ठीके उसमें आप shade ले अपने according किता आपको light चाहिए किता dark चाहिए है अब दिक्कत ही आती है कि अगर आप बहुत ज्यादा perfect नहीं है colors के मामले में अगर आपको लगता है कि कहीं shade कम हो रहा है कहीं ज्यादा हो रहा है तो ऐसी दिक्कत से बचने के लिए आप direct color shade पे भ अगर अगर आप यह नहीं उसकरना चाह रहे हैं direct color आप चाह रहे हैं कुधी color आप बनाए तो उसके लिए मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक बता देती हूं आप क्या करिए जैसे आपके पास भली किती पा चाल लीटर की bottle हो या 10 लीटर की आप इनेमल हो सबसे पह लगेंगी यह डिपेंड करता है कि आपको light shade चाहिए है कि dark shade चाहिए जैसे यह है violet color कुछ इस तरह का color है अब यह देखिए ना colors में कित्ते सारे shades होते हैं एक ही purple में किते varieties of shades हो सकते है dark light तो यह उस इस आप से डिपेंड करेगा कि किती bottle आपके लग रही है सपोस अगर हमको light shade चाहिए तो हम इसमें पूरी एक bottle डालेंगे एक लीटर में उसके बाद हम एक लीटर में हम 300 ml क्योंकि हमारा ratio है 1-2-3 का तो हम इसमें 300 ml मतलब 1000 ml में 300 ml पानी डालेंगे उसके ब कि वह स्मूथ कंसिस्टेंसी हमें मिल जाए अगर आपको जाहिए कि 300 ml से ज्यादा आपको चाहिए है तो आप तोड़ा सपनियों रेड कर सकते हैं तो आपको जो भी material पैंगते है वह तोड़ा डाइलूट हो जाएगा ठीक है तो इसका ट्रिक ही है कि वही शेड आप इक्श्टर प्रिपार कर सकते है उसकी है कि अपास ब्रश की हल dau कि रहे हैं तो ये हमारे पास ब्रश की हल से कर रहे हैं तो ये इस तरह की आपको पैंट जाहिए वोडन के लिए चोटे ब्रॉट के लिए आलक पांट आता है और ये जो है इनेबल यहां लिका होता hai देखिए, इस्मूथ वाल फिनिश, इससे अब समझ जाएंगे कि ये वाल्स के लिए है, ठीक है? ये जैसे वाल है, इसके लिए हम ये इनेमल यूज करते हैं, और जो हमारी जालियां है, विंडोस हैं, ये बुडन है, ये पुरा माटेरियल चेंज हो गया है, ये वाल है, इस से भी पैंट कर सकते हैं और जो भी आपको अगर आप मशीन यूज करना चाहते हैं आपका बजट उस तरह का है तो आप मशीन यूज कर सकते हैं अब उसके बाद दो कोट हम एपलाई करते हैं प्राइमर लगाने के बाद हम दो कोट हमारी कलर की इमल्शन की एपलाई करते हैं ठीक है आप इन दो चीजों से बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हो येगा इसलिए मैंने आपको ये कमपैरिजन करके बताया है ये जो है ट्रैक्टर इमल्शन स्मूद वाल फिनिश ये वाइट कलर में आता है इसके साथ वेराइटीस ऑफ बॉटल्स आपको ये शेड इसलिए स्टैनर कहते हैं ये आपको मिल जाएंगे इसके त्रू आप कुछ से कलर बना सकते हैं अगर आपको कुछ से कलर नहीं बनाना है तो उसके लिए म बनाना चाहते हैं अगर आप स्टैनर यूज करते हैं तो उसमें ये फाइदा है कि जो भी हमारे वाल्स पे आउटर लाइन्स होती है तो उसको आप डार्कर शेड में बना सकते हैं मतलब एक शेड आपने ये बनाया और आउटलाइन करने के लिए आप इसमें और ज्यादा वाटल सेड कर सकते हैं इसमें आप भी कर सकते हैं तो इसके लिए आपको स्टैनर लिना पड़ेगा लग से अगर आप डार्क चाह रहें तो ये डिपैंड करता हैं चोईसे पे उसके बाद बात आती है ख्लीन की जो भी ये वाल्ल पैंट है उसके बाद आप इसको इनके समय लग जाते हैं क्योंकि हमें उसको कुछ देख लिए छोड़ना भी पड़ता है या तो यह सकते हैं कि आप एक रूम में पहले अप्लाई कर दें पहला कलर फिर दूसरे रूम में अप्लाई कर दें ताकि वो बीच का जो डूरेशन है वो उसको समय भी मिल जायो द इसके लिए हमारा मेटलिक फिनिश आता है पैंट उसका हम यूज करते हैं और उसको डाइल्यूज करते हैं हम घास लेट की हल्प से आशा करती हूं आपको यह वीडियो लाब धायक रहेगा इंफॉर्मेटिव रहेगा तैन्यवाद थैंक्यू